हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Shree Guru Academy में। मैं मनु वर्मा आपका शुक्रिया हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, मेरे पास बहुत सारे फ्रेंड्स के मैसेज आ रहे थे कि सर CTET के लिए बेस्ट बुक्स कौन सी होंगी, कौन कौन सी बुक हमें लेनी चाहिए, कहाँ से पढ़नी चाहिए, क्या पढ़ना चाहिए। इन सभी टॉपिक्स को लेकर मुझे भी बहुत लग रहा था कि स्टूडेंट्स की कुछ हेल्प करनी चाहिए, उन्हें अच्छी से अच्छी बुक प्रोवाइड करानी चाहिए कि ये बुक अच्छी होगी। तो इसीलिए मैं आज आपके लिए बुक्स के बारे में बताने वाला हूं कि CTET 2020 के लिए बेस्ट बुक कौन सी है जिससे हम कम समय में बहुत ही अच्छी तैयारी कर सकें। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं। लेकिन स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए, क्योंकि यहाँ हम बात करते हैं सिर्फ और सिर्फ शिक्षक भर्ती की। यहाँ पे हम शिक्षक भर्ती में जितनी भी हमारे कंपटीशन एग्जाम्स होते हैं उन सभी की प्रिपरेशन कराते हैं दोस्तों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे देखें दोस्तों कि हमें कितनी बुक्स की ज़रूरत होती है। तो किसी भी स्टूडेंट के लिए मिनिमम पाँच, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा पाँच बुक होती हैं, ठीक है। पाँच बुक से उसका काम चल जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो बाल विकास होता है या पेडागोजी आपका, पर्यावरण, गणित, उसके बाद हिंदी या इंग्लिश, इसमें से आप एक लैंग्वेज ले सकते हैं, और संस्कृत। ये आप मतलब आप पे निर्भर करता है कि आप कौन सा लेते हैं। इंग्लिश और संस्कृत में से सेकंड लैंग्वेज आप चूज कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपसे कहना चाहूँगा, अगर हम सबसे पहले बात करें अपना बाल विकास और जो हमारा पेडागोजी है उसकी बात करें, तो सबसे अच्छी बुक मैं आपके लिए प्रीफर करना चाहूँगा दोस्तों आपकी आती है लुसेंट की। जो हिंदी मीडियम वाले हैं उनके लिए मैं बताना चाहूँगा लुसेंट की बुक एकदम से ज़बरदस्त बुक है, आप आंख बंद करके उस बुक को ले लीजिए। लेकिन दोस्तों अगर मैं इंग्लिश मीडियम वालों के लिए बात करूँ तो इंग्लिश मीडियम वालों के लिए आपकी एक ये बुक आती है, ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, पियर्सन की बुक। कौन सी आती है दोस्तों? पियर्सन की बुक आती है। ये भी एक बहुत ही अच्छी बुक है, लेकिन ये इंग्लिश मीडियम वालों के लिए है, पूरी बुक इंग्लिश में है ये, ठीक है। अगर हम दोस्तों उसके बाद आपका ये तो कंफर्म हो गया। अब इसमें क्या होता है, पेपर फर्स्ट और पेपर टू के लिए कोई भी मतलब डिफरेंस नहीं होता है। इसमें चाइल्ड डेवलपमेंट और पेडागोजी में कोई भी डिफरेंस नहीं होता, एक ही बुक्स आपकी काम कर जाएगी, ठीक है, दोनों में, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों अगर हम बात करें दोस्तों ईवीएस, नेक्स्ट अगर हम ईवीएस की जब हम बात करते हैं तो ईवीएस के लिए दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि सबसे बेस्ट जो है, अगर पेपर वन की बात करें तो सबसे बेस्ट है आपके लिए एनसीईआरटी। एनसीईआरटी की बुक्स आप ले लीजिए, कौन कौन सी, हमारा परिवेश ले लीजिए थर्ड टू फिफ्थ, यानी कि क्लास थर्ड से लेकर फिफ्थ तक की ले लीजिए। आपको कुछ भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आपको बहुत सारा यानी कि पास होने के लिए इतना आपको मिल जाएगा ना उसमें से, क्योंकि पूरा बेस आपका एनसीईआरटी होता है। अगर दोस्तों पेपर टू की बात करूं तो पेपर टू में आपके लिए ईवीएस के लिए आप इतिहास, भूगोल, नागरिक शास्त्र ले लीजिए। अगर आप कला वर्ग से हैं, ठीक है। अगर आप साइंस वर्ग से हैं तो आप विज्ञान और भूगोल को ज़रूर पढ़िए दोस्तों, ठीक है। और मैथ तो आपको पढ़ना ही पढ़ना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट जब हम बात करते हैं दोस्तों, तो नेक्स्ट जब हम बात करें दोस्तों, तो नेक्स्ट मैंने यहाँ पर ज़बरदस्त ली है कि अगर आपको लेना है, अगर आप चाहते हैं कि आपको जो हमारी एन सी ई आर टी बुक्स हैं वो प्रोवाइड नहीं हो रही हैं, तो आप कंबाइंड बुक ये ले सकते हैं। सरोहा पब्लिकेशन बहुत ही अच्छी बुक है इन्वायरमेंट के लिए, ठीक है, ई वी एस के लिए बहुत ही अच्छी बुक है अगर आप उनको परचेज नहीं कर पाते हैं। और दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप इन सभी बुक्स को डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं टेलीग्राम चैनल से, ठीक है। वहाँ पे आप ढूंढ लेना, वहाँ पे मैंने सारी बुक्स के लिए रखा हुआ है, तो आप वहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और अगली बुक की जब मैं बात करता हूँ तो आती है मैथ। तो मैथ की जब हम बात करें तो ये बुक बहुत ही अच्छी है सुमित्रा, और ये आपके सभी जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होते हैं सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही अच्छी बुक है दोस्तों। इसमें ट्रिकी मैथमेटिक्स है, ट्रिक्स के आधार पे पूरा बताया गया है और इस ज़बरदस्त तरीके से बताया गया है कि आपके माइंड में एकदम से सेट हो जाए, ठीक है। और हिंदी मीडियम में है, अगर इंग्लिश मीडियम में चाहिए तो आपको ये इंग्लिश मीडियम में भी आती है, तो उसको आप इंग्लिश मीडियम में भी ले सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों अगर हम बात करें हिंदी, तो हिंदी के लिए मैं आपसे कहना चाहूँगा कि आपके पास जो भी बुक हो आप उस बुक से पढ़ सकते हैं, लेकिन अगर उसके अलावा भी अगर आप चाहते हैं कि आपको शिक्षण भी मिल जाए, यानी कि हिंदी शिक्षण भी मिल जाए, तो उसके लिए ये बुक अच्छी है। सरोहा पब्लिकेशन की जो बुक है आपके लिए बेस्ट है दोस्तों, अच्छी बुक है, आप इसको भी देख सकते हैं हिंदी के लिए, ठीक है। इसमें व्याकरण और शिक्षण आपके लिए दोनों ही मिल जाएगा। नेक्स्ट दोस्तों अगर हम बात करें तो नेक्स्ट मैं आपको बताना चाहूँगा, आपका अगर इंग्लिश पढ़ना है, इंग्लिश के लिए अगर आपको चाहिए तो इंग्लिश के लिए आप ये वाली बुक ले सकते हैं। ये भी बुक आपकी बहुत ही अच्छी है दोस्तों। ये एम सी ग्रोहिल की, एम सी ग्रोहिल की ये बुक है, बहुत ही अच्छी है दोस्तों, आप इस बुक को परचेज़ कर सकते हैं, बहुत ही अच्छी बुक है, ठीक है। इंग्लिश के लिए इसमें भी आपके लिए इंग्लिश लैंग्वेज और पेडागोजी दोनों मिल जाएगा, आपको ग्रामर का भी पोर्शन इसमें मिल जाएगा, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों अगर मैं बात करूं इसी के लिए दूसरा एक मैंने ऑप्शन दिया हुआ है, अगर आप एम सी ग्रोहिल को नहीं लेना चाहते क्योंकि वो क्या है उसका लेवल थोड़ा हाई है, एम सी ग्रोहिल का लेवल थोड़ा हाई है, अगर आप चाहते कि थोड़ा स्लो लेवल में यानी कि डाउन लेवल में आप पढ़ना चाहते हैं तो सरोहा पब्लिकेशन बेस्ट बुक है, आप इसको भी देख सकते हैं, ठीक है दोस्तों। आपको मैंने दो ऑप्शन दे दिया, आपको जो अच्छा लगता है आप उसको कर सकते हैं। अब दोस्तों इसके बाद एक इम्पोर्टेंट बात आती है दोस्तों, कि जब हम बुक को परचेज़ कर लेंगे, अब इसके बाद भी दोस्तों एक आपकी बची संस्कृत, तो संस्कृत में आपको बताना चाहूँगा, आप कोई भी बुक ले लीजिए, आप जो राइटर आपको अच्छा लगे किसी भी राइटर की बुक ले लीजिए, आपको अगर संस्कृत पढ़ना है तो ठीक है, संस्कृत आप कोई भी बुक ले सकते हैं। नेक्स्ट, जब हम बुक्स को पढ़ेंगे दोस्तों, आपके पढ़ने पर डिपेंड करता है, बुक्स खरीदने से कुछ नहीं होता, बुक्स को पढ़ना पड़ता है दोस्तों। आप चाहे पीडीएफ से पढ़िए चाहे बुक्स से पढ़िए, तो आपको पीडीएफ चाहिए तो मैं टेलीग्राम चैनल की लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप डाउनलोड कर लेना, ठीक है। अगर आप खरीदना चाहें तो मार्केट से आकर खरीद लीजिए। अब उसके बाद अगर मैं, अगर मैं बात करूँ दोस्तों, तो जब हम बुक्स को पढ़ लेंगे तो उसके बाद में प्रैक्टिस सेट भी लगाना बहुत ज़रूरी है। तो आप ये वाला प्रैक्टिस सेट बहुत ही अच्छा है, ये मैंने काफ़ी यूज़ किया है, आपके लिए बहुत ही अच्छा है, देखा है मैंने इसके लिए बहुत अच्छे से पढ़ा हुआ है। तो आर गुप्ता का, आर गुप्ता का ये प्रैक्टिस सेट है, बहुत ही ज़बरदस्त है, इसमें प्रीवियस ईयर के सॉल्व पेपर्स भी हैं दोस्तों। अब उसके बाद में भी अगर दोस्तों आपको लगता है कि हमारे लिए ये अलग-अलग बुक्स करना थोड़ा टफ पड़ रहा है, तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि अरिहंत की, अरिहंत की एक बुक आती है जो कंबाइंड बुक होती है, सक्सेस मास्टर नाम से आती है, कंबाइंड बुक होती है स्पेशली CTET के लिए, ठीक है। पेपर वन के लिए अलग आती है और पेपर टू के लिए अलग आती है, सक्सेस मास्टर नाम से होती है। ये भी एक अच्छी बुक है, लेकिन आप समझते हैं कि अगर आप अलग-अलग बुक से पढ़ेंगे तो ज़्यादा बेटर होता है, लेकिन आप नहीं परचेज़ कर पाते हैं तो आप इस बुक से भी पढ़ सकते हैं, आपका एग्ज़ाम क्लियर हो जाएगा, ये हंड्रेड परसेंट मैं कहता हूँ, ठीक है। अगर दोस्तों इसके बाद भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो तो मुझे कमेंट करके बताइए, वीडियो आपको कैसी लगी आप कमेंट करके बता दीजिए। सभी बुक्स बहुत ही अच्छी हैं, best of best, best of best books को मैंने यहाँ पर लिया हुआ है दोस्तों। तो अगर आप नए हो चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि शिक्षक भर्ती से जुड़ी हुई इंडिया का नंबर वन चैनल है हमारा Shree Guru Academy. तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही रखूँगा, फिर मिलते हैं कुछ एक नए टॉपिक के साथ। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, have a nice day.